डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, Rani Gaidinliu tribal freedom fighters museum का शिलान्यास। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मणिपुर में Rani Gaidinliu tribal freedom fighters museum की आधारशिला रखी। यह संग्रहालय लोगों को जनजातीय समाज द्वारा देश की आज़ादी के लिए किए गए बलिदान को बताएगा। यह संग्रहालय जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तहत करीब 15 करोड़ रुपए की लागत से रानी गैदिनलियू के जन्म स्थान तामेंगलोंग जिले में स्थापित किया जाएगा। रानी गैदिनलियू को Rani Gaidinliu के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म 26 जनवरी 1915 को मणिपुर के तामेंगलोंग जिले के नुंगकाओ गांव में हुआ था। रानी गैदिनलियू एक आध्यात्मिक और राजनीतिक नेता थीं और इनका संबंध मणिपुर की रोंगमेई जनजाति से था। ये तेरह साल की उम्र में ही स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हो गईं और इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध सामाजिक राजनीतिक आंदोलन का नेतृत्व भी किया। 1932 में इन्हें गिरफ्तार कर आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। इन्होंने 14 साल जेल में बिताए और 1947 में भारत की आज़ादी के बाद ही रिहा हुई। रानी जी के जन्मशती के अवसर पर सरकार द्वारा पाँच और सौ रुपए के सिक्के भी जारी किए गए। इन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा भारतीय तटरक्षक बल द्वारा 2016 में एक गश्ती बोट का नाम भी इनके नाम पर रखा गया। डियर व्यूअर्स, इस टॉपिक को अंग्रेजी में देखने के लिए देखिए हमारा इंग्लिश यूट्यूब चैनल।